स्वागत है आपका Trader's Point के और एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम करने वाले हैं ashok leyland share का technical analysis और देखेंगे कि इस शेयर में इतनी गिरावट क्यों आ रही है और इस शेयर को खरीदने के बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। This video is only for educational purpose, read the disclaimer carefully. तो दोस्तों, अगर हम इस शेयर के ट्रेंड की बात करें तो यहाँ पर पहले भी मैंने कहा था 52 वीक लो बनाने के बाद ये शेयर कंटिन्यूस अप ट्रेंड में जा रहा है, तो इस शेयर का ट्रेंड क्लियरली एक अप ट्रेंड ही है। आइए अब हम इस शेयर के इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स को देख लेते हैं और फिर हम समझेंगे कि इस शेयर को बाय करने के लिए बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे। अगर हम इस शेयर के रेजिस्टेंस की बात करें तो दोस्तों, ये वाला जो लाइन है, ये ट्रेंड लाइन इस शेयर के लिए एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, क्योंकि ये शेयर एक अच्छे से अप ट्रेंड में था और जब इस शेयर का प्राइस अपने रेजिस्टेंस के इधर पहुंचा उसके बाद इस शेयर में गिरावट शुरू हुई। और जब भी शेयर में तेज़ी आती है तो ये शेयर इधर रेजिस्टेंस फेस करता है और वापस गिरावट आ जाती है। आप यहाँ पर देख सकते हो, फर्स्ट टाइम इधर, सेकंड टाइम इधर, थर्ड टाइम इधर और फोर्थ टाइम इधर। तो रेजिस्टेंस ये एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। और अगर हम रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो 132.80 का लेवल इस शेयर के लिए एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हो पहले भी दो बार इस शेयर में जब भी तेजी आई थी तब ये शेयर इसी लाइन पे रेजिस्टेंस फेस किया था। और जो दूसरा मतलब जो सबसे पहला रेजिस्टेंस है इस शेयर के लिए अभी के लिए वो है 126.60 का लेवल। तो दोस्तों, जो हमारा पहला क्वेश्चन था कि इस शेयर में अप ट्रेंड यानी कि तेज़ी कब आएगी, तो फिर इसका सिंपल आंसर ये है कि जब ये शेयर अपना ये वाला रेजिस्टेंस तोड़ेगा 132.80 का लेवल, उसके बाद ही इस शेयर में तेज़ी आएगी। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इधर दो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है इस शेयर के लिए, तो तेज़ी आएगी जब ये शेयर अपना 132.80 का लेवल ब्रेक करके एक अपसाइड मूवमेंट दिखाएगा। आइए अब हम इस शेयर के इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स को देख लेते हैं और हम यही समझेंगे कि इस शेयर को खरीदने के बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे। अगर हम इस शेयर के सपोर्ट की बात करें तो आप ये वाला जो ट्रेंड लाइन देख सकते हो, इधर से लेके इधर तक, ये लाइन इस शेयर के लिए एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर रहा है, क्योंकि जब भी इस शेयर में गिरावट आती है तो ये शेयर इसी लाइन पे सपोर्ट लेता है। पर यहाँ पर एक बार इस शेयर ने अपना लाइन, ये वाला जो सपोर्ट लाइन था उसका तो उसको तोड़ा था, पर मैंने पहले भी आपको बताया था कि उस दिन वॉल्यूम्स बहुत कम थे, इसलिए ये एक फेक ब्रेकआउट था। तो अगर हम बात करें सपोर्ट लेवल की, तो जो सबसे पहला सपोर्ट लेवल है वो है 116.95 का लेवल। तो ये सपोर्ट लेवल है, अगर इस शेयर में कोई भी गिरावट आती है तो ये शेयर यहाँ से एक बुलिश रिवर्सल दिखा सकता है।
तो दोस्तों अगर हम बात करें बाय करें कि sell करें, तो यहाँ पर आप बाय कर सकते हो और यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शंस रहेंगे। जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है आप करंट मार्केट प्राइस पे इस शेयर को बाय कर सकते हो, क्योंकि ये शेयर अपने सपोर्ट के इधर आ गया है। ये वाला जो सपोर्ट लाइन है उसके नज़दीक ये शेयर आ गया है, आप यहाँ पर देख सकते हो। या फिर दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि आप इस शेयर को जब ये शेयर अपना रेजिस्टेंस ब्रेक करे और वॉल्यूम्स भी हाई रहेंगे तभी आप बाय कर सकते हो। तो इस शेयर का जो रेजिस्टेंस है वो है 132 का लेवल। और दोस्तों यहाँ पर आपको कॉशन भी रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर मार्केट में गिरावट आती है तो इस शेयर में भी गिरावट आ सकती है और अगर इस शेयर ने अपना सपोर्ट लेवल तोड़ दिया तो इस शेयर में बहुत बड़ी गिरावट आने की संभावना रहेगी। तो अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो आप वन ज़ीरो नाइन रुपीज़ का क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस लगा सकते हो। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। इस सबसे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। और दोस्तों इस शेयर में मेरी कोई भी बाय sell या होल्ड की एडवाइस सलाह नहीं है। आप कुछ भी डिसीजन लो तो अपना रिसर्च करो, अपना एनालिसिस करो। धन्यवाद।